ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, परिस्थितियाँ कैसी भी हो, हमेशा खुद पर भरोसा करें, क्योंकि आत्मविश्वास का एक अर्थ खुशी भी होता है। नंबर दो, आशावादी नज़रिया, सकारात्मक सोच और संतोषजनक रिश्ते हमेशा जीवन में खुशहाली लाते हैं, इसलिए इन्हें ज़िंदगी का अभिन्न हिस्सा बनाएँ। नंबर तीन, अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को जगह दें जिन्हें अपने मन की बात कह पाएँ, जो आपको समझते हो और आपकी खुशियाँ और आपको आपकी खामोशियों के साथ आपको स्वीकार करते हो। ऐसे लोगों के साथ बिताएँ हर पल आपको सुकून देगा। नंबर चार, हमेशा लक्ष्य बनाकर चलें। अध्ययन बनाते हैं कि लक्ष्य बनाकर चलने वाले लोगों के मुकाबले लक्ष्यहीन जीवन जीने वाले लोग ज़्यादा परेशान रहते हैं। इसलिए जीवन का मकसद तय करें। यूँ भी जब जीवन में लक्ष्य हो तो व्यक्ति उसे पाने की कोशिश में व्यस्त रहता है। इससे दिनचर्या व्यवस्थित रहती है। नकारात्मक बातों पर विचार करने के लिए वक्त ही नहीं बचता है। नंबर पाँच, हमेशा समाधान के बारे में सोचें। जब आप समाधान के बारे में सोचते हैं तो अपनी ही नाकामयाबी को एक तरह से हरा देते हैं। समाधान आपको नया रास्ता भी देते हैं और आपको खुद पर भरोसा भी बढ़ाते हैं। नंबर छः, खुश रहने के लिए अपने साथ घटने वाले नकारात्मक बातों को डायरी में नोट करें। जब भी मन उदास हो या नकारात्मक विचार मन में आए तो डायरी के पन्ने पलटें। डायरी पढ़कर आपको विश्वास होगा कि ज़िंदगी में बुरे ही नहीं, अच्छे दिन भी आते हैं। नंबर सात, शोध बताते हैं कि फुर्सत में रहने वाले लोग के मुकाबले व्यस्त लोग कम दुखी और उदास होते हैं। इसलिए दुख को हमेशा किसी न किसी काम में व्यस्त रखें। घर या दफ्तर का कोई काम नहीं है तो अपने शौक पूरे करें। कोई अच्छी फ़िल्म देखें, पसंदीदा म्यूज़िक सुनें, किसी गरीबी करीबी से बात करें, दिल खुश होगा। नंबर आठ, कुछ लोग ज़िंदगी की अच्छी बातों को भूल छोटी छोटी परेशानी को गले लगाते हैं। अगर आपका स्वभाव भी कुछ कुछ ऐसा है तो तुरंत बदलिए। लोग सोने से पहले दिन भर मिली तारीफ़, दुआ और आभार को गिन कर देखिए, खुद समझ जाएँगे कि परेशानी से ज़्यादा दुआएँ आपके पास हैं। आप कितने खुश नसीब हैं, खुशकिस्मती हैं। नंबर नौ, कभी भी दूसरों से अपनी तुलना ना करें। तुलना करने से खुद से अपेक्षाएँ बढ़ती हैं और पूरी न होने पर मन उदास होता है। आप जैसे हैं उसी रूप में खुद को स्वीकार करें। रोज़ सुबह उठने के बाद दो मिनट आँखें बंद करके बोलें, मुझे खुद से और दुनिया से प्यार है। नकारात्मक विचार दूर होंगे, दिन भर सकारात्मक ऊर्जा मिलती रहेगी। नंबर दस, कुछ लोग हमेशा इस बात से इंतज़ार, इस बात का इंतज़ार करते हैं कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऐसे लोगों को समझना चाहिए कि परेशानी ज़िंदगी का हिस्सा है और जब तक जीवन है समस्याएँ बनी रहेंगी। इसलिए परेशानी खत्म होने का इंतज़ार करने के बजाय उनके साथ जीना और खुश रहना सीखिए। उन्हें समझना चाहिए कि खुशी किसी घर में नहीं, हमारे आसपास ही रहती है। बस उसे अपनी ज़िंदगी में जगह देने की ज़रूरत होती है। हर हालत में खुश कैसे रहा जा सकता है। नंबर ग्यारह, गंभीरता से कब लेना चाहिए? वैसे तो छोटी छोटी बातें याद न रहना आम समस्या है, पर एक पड़ाव के बाद ये गंभीर हो जा, हो सकती है। मिसाल के तौर पर एक काम को बार बार दोहराना या अचानक पहचाना हुआ रास्ता भूल जाना सामान्य लक्षण नहीं है। इसी तरह चीज़ों को असामान्य स्थान से, जैसे कि गाड़ी की चाबी को फ्रिज में रख देना भी गंभीर लक्षण है। कभी कभी स्ट्रोक, सिर की चोट, आहार में विटामिन की कमी या नींद की परेशानी के कारण भूलने की समस्या होती है। यदि इस पर ध्यान न दिया जाए तो यह समस्या बड़ी हो सकती है। साठ वर्ष की उम्र के बाद व्यक्ति में अल्जाइमर जैसी बीमारी को आशंका बढ़ती है, पर कम उम्र में ये लक्षण सामान्य नहीं है। इसलिए जब आपको लगे कि समस्या बढ़ रही हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर बारह, या यथा स्थान रखें। जब आप अपने सामान को एक निश्चित स्थान पर रखते हैं तो लगभग आधी समस्या यूँ ही हल हो जाती है। जब सामान को व्यवस्थित ढंग से नहीं रखेंगे तो तमाम तरह की दिक्कतें आएँगी। मान लीजिए आपके पास इयररिंग्स का एक बॉक्स है। दफ्तर से आकर इयररिंग्स उतारे और उन्हें टीवी कैबिनेट पर टेबल पर रख दिए। अगले दिन आपको याद नहीं आएगा ये इयररिंग्स कहाँ रखे थे। अगर उन्हें उतारकर फ़ौरन बॉक्स में रख देती तो याद करने के लिए दिमाग पर जोर नहीं डालना पड़ता। जब आप सामान्य व्यवस्थित सामान व्यवस्थित रखेंगे तो याद रखने में ज़्यादा आसान होगा। नंबर तेरह, लिखकर याद करें। आपको आज कौन कौन से काम करने हैं, कौन कौन से अभी तक नहीं हुए हैं और दिन भर में क्या क्या करने हैं, ये डायरी में लिखें। साथ में सारे ज़रूरी फ़ोन नंबर्स, दोस्तों और परिजनों के नंबर के जन्मदिन, सालगिरह की तारीख, अपॉइंटमेंट्स आदि लिख सकते हैं। जब आप इस डायरी को रोज़ खोलेंगे तो चीज़ अपने आप आपको याद रहने लगेगी। नंबर चौदह, कैलेंडर के साथ रहें।
अब पॉकेट कैलेंडर में डेट के सामने नोट्स के लिए भी जगह होती है। अपनी मीटिंग, जन्मदिन की तारीख, अपॉइंटमेंट्स, परिवार के साथ बनाई गई योजनाएँ आदि तारीख के आगे एक लाइन में लिखें, जिन्हें इन्हें याद रख सकेंगे। इस पॉकेट कैलेंडर को हमेशा अपने पर्स या बिस्तर के नीचे रखें। रोज़ सुबह एक नज़र ज़रूर डालें। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।